कुछ लोगों को लगता है कि मैं लिखने की कोशिश करती हूँ पर लिख नहीं पाती हूँ। Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और ये तो अभी यहाँ पर मैं ना अपनी थोड़ी सी है ना रिवाइज़ मतलब मॉर्निंग के टाइम पे थोड़ा सा मैं रिवाइज़ कर लेती हूँ जे जिस बारे में मैंने थोड़ा सा मतलब जितना भी लिखा होता है नेक्स्ट डे की नाइट मतलब जो कल रात को मैंने जितना भी लिखा है जो कुछ भी तो उसको मैं एक बार रिवाइज़ ज़रूर से करती हूँ। फिर उसके बाद मैं कंटिन्यू अपना दूसरा काम करती हूँ क्योंकि सारे अभी मैं कम से कम साथ में चार सब्जेक्ट लेकर चल रही हूँ ताकि कंप्लीट हो जाएँ, क्योंकि सिलेबस कितना भी कोशिश करो ख़त्म कभी नहीं होता, लेकिन ख़त्म करना पड़ता है। तो यहाँ पर ना देखिए मैं रिवाइज़ कर रही हूँ। तो यहाँ इस टाइम पे जब मैं रिवाइज़ करती हूँ ना तो इस तरीके से मैं आ, मतलब आ, पेन की नोक को और शब्दों के ऊपर रख कर मैं रिवाइज़ करती हूँ ताकि कहीं पर छूट ना जाए। तो ना पहले कुछ दिनों पहले वीडियो पे कमेंट था कि आप लिखने की कोशिश करती हो पर लिख नहीं पाती हूँ। तो उस टाइम पर ना जब मैं आप लोगों वीडियो जब आपने देखा होगा तो मैं रिवाइज़ ही कर रही होती हूँ, क्योंकि है ना लिखने का टाइम ऐसे मतलब बहुत जल्दी जल्दी से इतना नहीं हो पाता है। टॉपिक मतलब जो पॉइंट वगैरह जितना भी होता है ना वही मैं ज़रूरी ज़रूरी लिखती हूँ और सुनती ज़्यादा हूँ। तो दिमाग में है ना एकदम बैठ जाना चाहिए, ना कि लिखने से ज़्यादा वो होता है, क्योंकि कॉपी भरने से कोई वो नहीं रहता है। मतलब बस ये है कि दिमाग में चीज़ें समझ में आनी चाहिए कि हमें कितना समझ आ रहा है। आई होप कि आप लोग इस बात को समझे होंगे और अगर थोड़ा सा कुछ मोटिवेट मिला होगा तो थैंक यू सो मच. लेकिन ये है कि मैं ज़्यादा इतना नहीं लिखती हूँ ओवर, बस ये है कि अभी मतलब नोट्स बना रही हूँ ना तो उस हिसाब से पॉइंट के हिसाब से ही मैं चीज़ों को लिखती हूँ। और ज़्यादा बड़ा भी नहीं लगता है क्योंकि फिर जितना हम रिवाइज़ करने की कोशिश करते हैं ना, जैसे कोशिश रिवाइज़ करते हैं तो चीज़ें बड़ी दिखती हैं ना, तो फिर उसमें है ना एकदम वो रह जाता है कि यार इतना बड़ा है कैसे, फिर मतलब टफ लगने लगता है। तो जितना हो सके छोटा छोटा पॉइंट बनाकर ही मैं यहाँ पर लिखने की कोशिश करती हूँ। तो मैंने है ना काफ़ी सारे सारे मेरे जितने हैं ना नोट्स वगैरह बन चुके हैं, बस कुछ ही रह गए हैं। तो क्योंकि एक साथ मेरी दो तीन जो वैकेंसी है मतलब एग्ज़ाम उसकी तैयारी चल रही है, तो एक ही नहीं है दो तीन है, तो सबके अलग अलग नोट्स जो है ना वो बना रही हूँ। तो चलिए यहाँ पर है, अगर आप लोगों को <laughs> ऐसे मतलब जैसे मेरे तरह जो भी पढ़ रहे हैं और जिनको जानना है कि मैं मतलब कैसे नोट्स क्या बना रही हूँ तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर देखिए मैं अब आ गई हूँ किचन में खाना बनाने के लिए। तो आज मैं बना रही हूँ भरमा बैगन। ये मैं थोड़ी से मैंने यहाँ पर है ना कट कर लिए हैं और बहुत छोटे छोटे से ये बैगन थे। तो चलो मैंने सोचा ये बना लेते हैं और रोटियाँ तो रखी ही हैं तो उनके साथ हो जाएगा और थोड़ा सा कुछ दाल चावल ये बना लूँगी। तो अभी है ना मैंने उस टाइम पर अपना सारा काम जो है वो सारा कंप्लीट कर लिया था, उसके बाद नहा धो लिया था, फिर उसके बाद मैं किचन में आ गई थी और हमारा बेटा भी स्कूल से आ गया था। तो वो भी बस ये है कि हाँ, कुछ चाहिए था, कुछ लेने के लिए बार बार जो है ना वो आ रहा था कि पता नहीं मुझे इस टाइम पर ध्यान नहीं रहता ना इस वजह से फ्रेंड्स। तो अभी मतलब ये वाले जो बैगन है ना मैं इस तरीके से बना रही हूँ। जैसे मैंने बैगन को आ, वैसे करके चीरा लगा कर बना रही हूँ, ऐसे ही मैं आलूओं को भी फ्राई करूँगी। तो आलूओं को भी है ना सीधा मतलब सीधा कट नहीं करूँगी, जैसे बैगन कट किए हैं उसी तरीके से मैं कट कर रही हूँ। और बहुत छोटे वाले मिनी वाले आलू जो हैं वो लेकर आई हूँ ना, तो उनको छीलने की ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि बहुत छोटे से आलू हैं तो मैंने इसीलिए उनको नहीं छीला, लेकिन अच्छे से वॉश कर लिया था दो तीन पानी से बहुत बढ़िया से। और उसके बाद देखिए मैंने इसी तरीके से साबुत आलू इसमें मैं इनको भी फ्राई कर लूँगी, अच्छे से पका लूँगी, क्योंकि मसाला जो है ना वो ग्रेवी वो मेरी सारी तैयार है। तो मैंने सोचा चलो ये इस तरीके से मतलब पहले हाँ बैगन को आलू को फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने हल्का सा नमक डाल दिया है ताकि अच्छे से अंदर तक जो है ना आलूओं में नमक चला जाए। और उसके बाद बस यहाँ पर ना मैंने मसाला भी जो है वो निकाल के रख लिया है। मैंने है ना अभी वीक में ये जो मसाला है मैं बनाकर रख लेती हूँ, तो ये हफ्ते में मेरा मतलब दो तीन दिन आराम से चल जाता है, क्योंकि बहुत अच्छे से इसकी भुनाई करती हूँ ना, उसके बाद जो है मतलब अच्छे से चलता है। तो यहाँ पर मैंने देखिए जितना तेल एक्स्ट्रा था वो मैंने निकाल दिया है और उसके बाद अब मैं इसमें थोड़ा सा मसाला डाल दूँगी। तो ज़्यादा नहीं डालूँगी, सिर्फ थोड़ा सा ही मैं इसमें डालूँगी। और दो चम्मच भर के मैंने यहाँ पर ये मसाला डाल दिया है और इसके साथ साथ मैं एक मसाला और डालूँगी। ये है मेरा पंच फोरन जो चीज़ें होती हैं ना, एक अचारी मसाला वो वाला, तो ये भी मैंने बनाकर रखा हुआ है। तो कभी-कभी चीज़ें ना बहुत काम आ जाती हैं, इंस्टेंट कोई भी चीज़ हम बनाकर रख लेते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाता है। तो ये ख़राब नहीं होता है, मैं तो बाहर ही रखी हूँ, फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ी है, मतलब जो अचारी वाला मसाला है ना उसको। और बाकी ये वाला जो मसाला है ना इसको भी हम बाहर ही रख सकते हैं, लेकिन मैं चींटियों के कारण कहीं चूहे हुए मतलब कुछ भी <laughs> दिक्कत होती है ना, तो ये जो मसाला है ना आ, ये वाला तेल वाला, वो मैं फ्रिज में रख लेती हूँ। बाकी मैं ये वाला मसाला जो है ना अचारी मसाला, ये तो मैं बाहर डिब्बे में ही रख कर रखी हुई हूँ। तो यहाँ पर मैं साथ के साथ एक चीज़ और बना रही हूँ। मैंने रात को भिगोया था थोड़ा सा साबूदाना तो मैं आज है ना फ़र्स्ट टाइम पहली बार कुकर में साबूदाना बनाने वाली हूँ। आप लोग वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। तो मतलब साबूदाने की जो मतलब वैसी वाली जो खिचड़ी होती है ना, एकदम मतलब सूखी वाली, पुलाव वाली, बिल्कुल खिली खिली सी, वैसी वाली नहीं बनेगी, ये लिक्विड वाली बनेगी। और मैंने फ़र्स्ट टाइम ट्राई किया, मैंने सोचा कुकर में बना लेते हैं, बहुत जल्दी बन जाएगी तो एक सीटी लगा देंगे तो आराम से जल्दी बन जाएगी। तो यहाँ पर मैंने साबूदाना तो अच्छे से भीगा हुआ था और मैंने यहाँ पर देखिए कुकर चढ़ा दिया है, थोड़ा सा इसमें मैंने तेल डाला है और फिर मूंगफली डाल दी है। मूंगफली को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे इसी में और निकालूँगी नहीं, फिर इसी में मैं सीधे आलू और थोड़ा सा गाजर मैंने यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। गाजर भी, गाजर डालते तो नहीं है पर ये मैं अब, मैं मतलब अपने हिसाब से ऐड कर दे रही हूँ। आप चाहें तो डाल सकते हो, बाकी काफ़ी अच्छा टेस्ट आया था। इसमें कोई फ़र्क नहीं समझ में आता है कि हमने ये वैसे गाजर डाली है तो मतलब अच्छी नहीं लगेगी अच्छा लगा था। और टमाटर भी मैं इसमें ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैं इनको अच्छे से पहले भून लेती हूँ, ऐसे ही थोड़ा सा मतलब पाँच मिनट के लिए। आ, पूरा कुक नहीं करना है क्योंकि जब हम सीटी लगाएँगे तो वो वैसे ही कुक हो जाएगी अच्छे से। यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डाल दिया है और इसके बाद इसको अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पर व्रत वगैरह नहीं है, आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं व्रत के लिए बना रही हूँ। ऐसे ही कभी कभी होता है ना कि हम तो साबूदाना भी नाश्ते में बना लेते हैं सच में। तो फिर मैंने सोचा चलो ऐसे इस बार ऐसी बना लेते हैं। और आज भी देखिए अगर मैं वैसी वाली खिचड़ी बनाती तो ये ऐसी ही मतलब कितनी अच्छी खिली खिली सी बनी है, जैसे पिछले हमने सोमवार को बनाई थी तो आज भी वैसे ही बनी थी। तो यहाँ पर है ना फिर मैंने इसको अच्छे से भून लिया है और अब मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी। टमाटर है ना अच्छे से, वैसे टमाटर गल ही जाएँगे जल्दी से। और इसको भी मैं मिक्स कर दे रही हूँ और उसके बाद इसमें कर दूँगी मैं पानी ऐड। तो जितना मतलब हमें एकदम लिक्विड ही रखना है, ज़्यादा इतनी पतली भी नहीं बनाना है, एकदम गाढ़ी होनी चाहिए इतना पानी। और वैसे भी साबूदाना जो है ना रखे रखे एकदम गाढ़ा भी होने लगता है, हो जाता है। तो यहाँ पर है ना एक सीटी के अनुसार मैंने उतना पानी डाल दिया है और अब मैं इसमें सीटी लगा दूँगी तो ये हमारी खिचड़ी बन कर के तैयार हो जाती है। और साबूदाने की खिचड़ी गर्म तासीर की होती है तो आप चाहें तो सर्दियों में बनाकर खा सकते हैं। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, काफ़ी अच्छी बनेगी और पसंद भी आएगी। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye.